एक दोहा आपने सुना होगा फ्रेंड्स, जिन खोजा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, मैं बोरी ढूंढन गई रही किनारे बैठ। जिसकी पहली लाइन का मतलब है कुछ खोजने के लिए गहरे पानी में उतरना पड़ता है। वैसे तो ये बात ज़िंदगी के हर क्षेत्र में लागू होती है, लेकिन आयुर्वेद के विषय में ये बात कुछ ज़्यादा ही प्रासंगिक हो जाती है। जड़ी बूटियों के संसार को मैं जितना समझती जाती हूँ उतना ही अचरज होता है। जैसे हमारे ऋषि मनीषियों ने हर चीज़ का पहले ही पूर्वानुमान लगा लिया था। जड़ी बूटियों के इस अमृतमयी संसार से आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ashwagandha, एक ऐसी जड़ी बूटी जिसके फ़ायदों को विस्तार से बताने के लिए एक अलग ही किताब की ज़रूरत पड़ जाएगी। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ashwagandha के बारे में, ashwagandha के बारे में सामान्य जानकारी, आयुर्वेदिक दृष्टि से ashwagandha के गुण, ashwagandha किन रोगों में लाभकारी है, इसके उपयोग और उपयोग का सही तरीका, साथ ही ashwagandha के कुछ महत्वपूर्ण शास्त्रीय योग और ashwagandha के प्रयोग के बारे में सावधानियाँ। गाइस, ashwagandha जिसका इस्तेमाल आयुर्वेद में दवाई के रूप में आदिकाल से ही हो रहा है, मकोई कुल के सदस्य है और इसका वैज्ञानिक नाम विदानिया सोमनीफेरा है। इसे संस्कृत में ashwagandha और फारसी में असगंध कहते हैं और दोनों का ही मतलब है घोड़े के समान गंध वाली। ये नाम शायद इसीलिए पड़ा क्योंकि इसकी ताज़ी कटी हुई जड़ों से अस्तबल जैसी गंध आती है। इसका छोटा सा सदाबहार झाड़ीदार पौधा होता है जिसकी लंबाई पाँच फीट तक हो जाती है। चिकित्सा विज्ञान में ashwagandha की सुखाई गई जड़ के पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है और ashwagandha भारतीय उपमहाद्वीप में 5000 फीट की ऊंचाई तक पैदा होती है और आयुर्वेद के ग्रंथों में ashwagandha का जिक्र संहिता काल से ही मिलना शुरू हो जाता है, यानी चरक संहिता में ashwagandha के बारे में बताया गया है। ashwagandha को आयुर्वेद में एक रसायन औषधि माना गया है, जिसका मतलब है कि इसमें एंटी एजिंग गुण होते हैं, जिसकी वजह से ashwagandha उम्र के प्रभाव को कम करती है और व्यक्ति लंबे समय तक न सिर्फ युवा दिखाई देता है बल्कि उसके अंग भी युवा की ही भांति काम करते हैं। ashwagandha को आयुर्वेदीय मत से कफ और वात को दूर करने वाला माना गया है। चलिए अब जानते हैं कि ashwagandha किन किन रोगों में काम आती है। ashwagandha जैसे कि मैंने बताया कि एक रसायन जड़ी बूटी है, इसीलिए बुढ़ापे को दूर रखती है, अंगों की सही कार्यप्रणाली सुचारू रखती है, फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करती है और कोलेजन के बनने में सहायता करती है। और इस तरह से ashwagandha आपको लंबे समय तक जवान बनाए रखने के लिए इस्तेमाल होती है। फ्रेंड्स, ashwagandha को आयुर्वेद के ग्रंथों में बल्य और बृंहण माना गया है, यानी बल देने वाला, इसीलिए ashwagandha को शारीरिक दौर्बल्य को दूर करने वाला माना गया है। ashwagandha को यूं तो सभी अंगों को ताकत देने वाला माना गया है, लेकिन खास तौर से ashwagandha मसल बिल्डिंग में मदद करती है। ashwagandha नाइट्रोजन बैलेंस करती है और मसल प्रोटीन के बनने को प्रमोट करती है। ashwagandha न सिर्फ शारीरिक दौर्बल्य दूर करती है बल्कि नाड़ी दौर्बल्य भी ये दूर करती है। ये आधुनिक खोजों के अनुसार एक एडेप्टोजन है। एडेप्टोजन उन पदार्थों को कहा जाता है जो शरीर की हर तरह के तनाव से रक्षा करने में हेल्प करते हैं, चाहे वो शारीरिक तनाव हो, मानसिक तनाव हो या भावनात्मक तनाव हो। इस प्रकार से ashwagandha का सही इस्तेमाल व्यक्ति की तनाव, चिंता और अवसाद से हिफाजत करके मूड एलिवेटर का काम करता है। ashwagandha को एक उत्तम वाजीकर द्रव्य माना गया है। कहते हैं कि ashwagandha का ashwagandha नाम इसलिए भी पड़ा क्योंकि ये पुरुष को वाजी यानी घोड़े के समान बलवान बना देती है।
Ashwagandha वृक्ष यानी कामोत्तेजक है, उत्तेजना लाने में मदद करती है और इंटरकोर्स की इच्छा को बनाए रखने में भी काफ़ी मदद करती है। इसीलिए ashwagandha कई वाजीकर दवाइयों में इस्तेमाल की जाती है। ashwagandha शरीर के रोग प्रतिरक्षा तंत्र यानी इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है और शरीर को रोगों से लड़ने के काबिल बनाती है। इसके अलावा गाइज ashwagandha और भी कई बीमारियों में इस्तेमाल होती है, जैसे नींद ना आना, सूजन, बच्चों में कुपोषण की बीमारी आदि। और ashwagandha की मात्रा जनरली जड़ के चूर्ण के रूप में तीन से छः ग्राम है, जो कि व्यक्ति की प्रकृति, उम्र आदि फैक्टर्स के हिसाब से बदल सकती है। ashwagandha के पुराने शास्त्रीय योगों में अश्वगंधारिष्ट बड़ी मशहूर दवाई है, जो सामान्य दौर्बल्य, नाड़ी दौर्बल्य और अनिद्रा जैसे रोगों में अच्छी असरदार दवाई है। मॉडर्न पेटेंटेड योगों में ashwagandha अनगिनत प्रोडक्ट्स का घटक है, जैसे हिमालय वेलनेस कंपनी का कॉन्फिडो, स्पीमेन। आधुनिक खोजों से जैसे जैसे ashwagandha के औषधीय गुणों पर से पर्दा उठता जा रहा है, वैसे वैसे तो ashwagandha के डाइटरी सप्लीमेंट्स के तौर पर बाढ़ सी आ गई है। ashwagandha का यूँ तो कोई साइड इफ़ेक्ट ऐसा नहीं है जिसके बारे में स्पेशल मैं बात करूँ। हाँ, इतना ज़रूर है कि अगर आप लंबे टाइम से ashwagandha प्रयोग कर रहे हैं तो एक बार आयुर्वेदिक चिकित्सक से इसके बारे में परामर्श ज़रूर करें। प्रो वेलनेस मंत्रा के ashwagandha कैप्सूल गुणवत्ता को ध्यान में रखकर बनाए गए हैं। अगर आप चाहें तो ashwagandha ऑर्गेनिक कैप्सूल या किसी दूसरी हर्ब के organic capsule power wellness Mantra dot com से परचेज़ कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। साथ ही साथ आप वीडियो में दिए गए नंबर पर कॉल करके भी ऑर्गेनिक ashwagandha मंगवा सकते हैं। So my dear friends, that's all for today's video. I hope आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी, मेरा कंटेंट पसंद आया होगा। तो बस अब आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और आगे की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए तो मैं चलती हूँ, फिर से एक नई वीडियो लेकर आपके सामने आऊँगी। तब तक आप अपना ख्याल रखिए and thank you so much for watching.